यत्र योगेश्वरः कृष्णो यत्र पार्थो धनुर्धरः तत्र श्रीर्विजयो भूति ध्रुवा नीतिर्मतिर्मम। नमस्कार मित्रों। मित्रों, ये जो श्लोक है भगवद गीता के अठारहवें अध्याय का अठहत्तरवां श्लोक है, जिसे हम आज गहराई से समझेंगे। तो आइए सबसे पहले इसके अर्थ को समझते हैं। तो जो श्लोक है वो कहता है, यत्र योगेश्वरः कृष्णो, अर्थात जहाँ हो योगेश्वर कृष्ण, यत्र पार्थो धनुर्धरः, अर्थात जहाँ हो धनुर्धर पार्थ, तत्र श्रीर विजयो भूति, अर्थात वहाँ श्री विजय कल्याण, ध्रुवा नीतिर मतिर मम, अर्थात स्थिरता कुशलता होते हैं मेरे मत में। तो ये भगवद गीता का अंतिम श्लोक है और इस अंतिम श्लोक में संजय ने बहुत ही आत्मविश्वास के साथ में घोषणा की है कि जहाँ भी योगेश्वर श्री कृष्ण होते हैं और उनके साथ में सर्वोच्च धनुर्धर पार्थ होते हैं, वहाँ सदा ही श्री विजय, कल्याण, स्थिरता और कुशलता आपको देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर हम सबसे पहले तो ये समझते हैं कि श्री कृष्ण जो हैं वह नारायण हैं और पार्थ जो हैं, अर्जुन जो हैं वह नर हैं। तो नारायण जो है वह इस संपूर्ण ब्रह्मांड की चेतना को दर्शाते हैं और जो नर हैं वह एक व्यक्ति की चेतना को दर्शाते हैं। तो जब यहाँ पर संजय कहते हैं कि जहाँ योगेश्वर कृष्ण हो और जहाँ धनुर्धर पार्थ हो, तो इसका अर्थ है कि जहाँ पर इन दोनों का एक साथ मिलन हो जाए, तो ये मिलन जो है यह सार्वभौमिक चेतना या इस पूरे ब्रह्मांड की जो चेतना है और जो व्यक्तिगत चेतना है, जब उन दोनों का मिलन हो जाता है तो उस स्थिति का वर्णन है यहाँ पे। और यहाँ पे संजय कह रहे हैं कि जब यूनिवर्सल कॉन्शियसनेस जो ब्रह्मांड की चेतना है और जब इंडिविजुअल कॉन्शियसनेस जब व्यक्तिगत चेतना है, तो जब नारायण और नर एक दूसरे के साथ में मिल जाते हैं, जहाँ पे वो एक दूसरे से मिल जाते हैं, वहाँ पर आपको श्री मिलेंगे, विजय मिलेगा, कल्याण, स्थिरता और कुशलता मिलेंगे वहाँ पे आपको। तो इस श्लोक से आप समझिए कि गीता का ये जो संवाद है ये कोई एक बार घटित होने वाली घटना नहीं है। ये ऐसा नहीं है कि एक बार घटित हुई और बस अब ये घटित नहीं होती। ये जो घटना है यह निरंतर घटित हो रही है। ये जो संवाद है यह निरंतर चल रहा है। सभी जीवों के बीच में ये जो संवाद है चल रहा है।
सभी जीवों के भीतर ईश्वर विद्यमान है और सभी जीवों के भीतर जो जीव है वह भी विद्यमान है। तो दोनों के बीच का जो वार्तालाप है वह ही वार्तालाप यहाँ पे दर्शाया गया है, यहाँ पे कि अर्जुन जो है वह जीव को दर्शाते हैं और श्री कृष्ण जो है वो परमात्मा को दर्शाते हैं। तो उन दोनों के बीच का संवाद है ये। और अब आप यहाँ पे ये भी समझिए कि देखिए, कुछ लोग बोलते हैं कि अरे आप ये कैसे कह रहे हैं, ये तो फिर तो मिथक हो गया, फिर तो हमारे सारे भगवान झूठे हो गए। तो इस बात को प्लीज़ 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 समझिए, कृपया समझिए इस बात को, क्योंकि ये बात जो है ये जब तक नहीं समझेंगे तब तक आप कुछ भी नहीं समझेंगे। और जो समझना है आपको वो ये है कि जो मिथक होता है वह वास्तव में हिस्ट्री से, इतिहास से अधिक सत्य होता है। जो हिस्ट्री है, इतिहास जो है, वह किसी एक व्यक्ति का दृष्टिकोण होता है। किसी एक व्यक्ति ने कुछ देखा और उसे लिख दिया और उसको हिस्ट्री में दर्ज कर दिया, वह केवल एक व्यक्ति का दृष्टिकोण होता है। जबकि मिथक जो होता है वह दृष्टिकोण तक सीमित नहीं होता है, वह सत्य होता है। किसी व्यक्ति ने कोई घटना देखी, उसने एक प्रकार से लिखी, किसी अन्य व्यक्ति ने घटना देखी, किसी अन्य प्रकार से लिख दी, तो वो आप केवल दृष्टिकोण तक सीमित कर सकते हैं। जैसे रामायण का उदाहरण ले लीजिए आप, रामायण को यदि आप भारतीय दृष्टिकोण से लिखेंगे तो राम जो है वह नायक हैं और जो रावण है वह खलनायक है। किंतु आप इस, इस ही घटना को यदि कोई लंका के दृष्टिकोण से देखिए तो वह जो है भगवान राम को खलनायक दिखा देख सकता है। तो ये बात लोग नहीं समझ पाते हैं कि ऐसे हिस्ट्री ऐसी होती है, इतिहास ऐसा होता है। तो इतिहास पे मत जाइए कि भाई हमारे भगवान थे इतिहास में इस समय पे थे कि नहीं थे, उस समय पे थे कि नहीं थे, ऐसे मत करिए, उनको ऐसे नीचे मत गिराइए, दृष्टिकोण तक सीमित मत कीजिए उनको। जब तक वह मिथक में है तभी तक वह सत्य में है। इस बात को अच्छे से समझिए कि सत्य तक पहुंचने का जो मार्ग है उसमें जो सबसे समीप सत्य के पहुंचता है वह मिथक होता है। मिथक सत्य के सबसे समीप पहुंचता है। मिथक के आगे फिर केवल सन्नाटा ही है सत्य तक पहुंचने का। सत्य जो है उसको कहा नहीं जा सकता, किंतु जब उसको शब्दों में कहा जाता है तो शब्दों में कहने के लिए मिथक को जो उसके सबसे समीप पहुंचता है वो मिथक होता है, वो इतिहास नहीं होता है, मिथक होता है वो। ये लोग नहीं समझते हैं। और मिथक से आगे यदि आपको सत्य का वर्णन करना है तो केवल एक ही आपके पास में उपाय है और वो है सन्नाटा। शांत हो जाइए, चुप हो जाइए, कुछ मत कहिए। तो इसलिए यहाँ पे जो मूर्ख लोग होते हैं जो ये कहते हैं कि अरे आप ऐसे कैसे कह सकते हैं कि ये हमारे भगवान नहीं थे और ये ऐतिहासिक घटना ही है, ऐतिहासिक घटना नहीं है तो फिर ये भगवान नहीं है, फिर तो वो सब मूर्ख लोग हैं, उनको कुछ नहीं पता है, उनको अभी कुछ भी नहीं पता है। तो यहाँ पर आपने मेरे साथ में पूरे गीता का जो अध्ययन किया है तो मैं आपसे आशा करता हूँ कि आप इस बात को अब अच्छे से समझते होंगे कि मिथक जो होता है वह इतिहास से अधिक सत्य होता है।
मिथक जो होता है वो इतिहास से अधिक सत्य होता है। इतिहास केवल एक व्यक्ति का, एक सभ्यता का, एक संस्था का दृष्टिकोण होता है, जबकि मिथक जो होता है उसको जो व्यक्ति ठीक प्रकार से समझ ले वह फिर दृष्टिकोण के परे चला जाता है और सत्य को जान लेता है। तो सत्य के सबसे समीप शब्द में जो आ सकता है वह मिथक है। तो ये जो संवाद यहाँ पर हुआ, जो हमने जिसको सुना, ये संवाद जो है ये ऐतिहासिक घटना मत मानिए इसको, ये जो है ये सत्य है, निरंतर घट रहा है ये, और इसलिए मिथक है। मिथक जो होता है वो निरंतर घट रहा होता है। जो सागर मंथन है वह निरंतर हो रहा है, निरंतर हो रहा है वो। जो दुर्गा माँ है जो वो वो महिषासुर का वध कर रही हैं, निरंतर कर रही हैं। ऐसा नहीं कि एक बार किया और समाप्त हो गया, नहीं, निरंतर कर रही हैं वो, निरंतर कर रही हैं। मिथक जो होता है निरंतर घटता है। तो जब आप इस संसार में जीवन जी रहे होते हैं तो आपको अपने संसार में इस जीवन को जीते हुए अहंकार के साथ में तादात्म्य करना ही पड़ता है। आप कैसे अन्यथा जिएंगे जीवन, नहीं जी सकते। तो आपको अपने अहंकार के साथ में तादात्म्य करना ही पड़ता है। वह जो अहंकार से तादात्म्य है उसमें स्वयं को अर्जुन मानिए और हमारे भीतर विद्यमान जो परमात्मा है उसको श्री कृष्ण मानिए, जो कि हमारे मार्गदर्शक हैं। वह भीतर से हमें संदेश भेजते हैं, हमको उन्हें सुनना है और उनके अनुसार अपने कार्यों को करना है। यदि हम उनको नहीं सुनेंगे तो हम विफल होंगे संसार में, यदि हम उनको सुनेंगे तो हम सफल होंगे संसार में। अन, किंतु अधिकांश लोग जो होते हैं वह श्री कृष्ण के साथ में युक्त हैं ही नहीं, वो उनसे जुड़े ही नहीं हैं। वह अपने अहंकार में ही सीमित रहते हैं, अपने अहंकार को ही वह ईश्वर समझते हैं। इस कारण से श्री कृष्ण के संदेश उन तक पहुंचते ही नहीं। तो यही तो सारी समस्या है। तो जब हम इस संसार में श्री कृष्ण की इच्छा के अनुसार कार्य करते हैं, जब उनसे हम युक्त हो जाते हैं, उनसे जुड़ जाते हैं और उनके इच्छा के अनुसार कार्य करते हैं, तो वह सुनिश्चित करते हैं कि हमारे सभी कार्य कुशलता से हो जाएं। उनकी कृपा से हमारा जीवन जो होता है वह श्री से भर जाता है, विजय से भर जाता है, कल्याण से भर जाता है और स्थिरता से परिपूर्ण हो जाता है। तो कृपया समझें यहाँ पे कि संजय यहाँ पर जब कह रहे हैं कि जहाँ योगेश्वर कृष्ण है और जहाँ धनुर्धर अर्जुन है, वहाँ पर श्री, विजय, कल्याण और स्थिरता पूर्ण रूप से होते हैं। तो ये जो बात है ये ऐसा नहीं है कि केवल उसी समय हुई थी, ये अभी भी हो सकती है। यदि आप जो है अपने भीतर के जो दिव्यता है उसके साथ में स्वयं को एक साथ एक साथ कर लेते हैं तो। और एक और बात समझिए, यहाँ पे यहाँ पे संजय ने ये नहीं कहा कि कि धन और शक्ति वहाँ पे होती है। धन और शक्ति नहीं होती है वहाँ पे, वहाँ पे श्री होती है, विजय, कल्याण और स्थिरता होते हैं। इन दोनों के बीच के भेद को समझिए कि इनमें क्या भेद है। धन और शक्ति क्या है और श्री, विजय, कल्याण और स्थिरता क्या है। श्री, विजय और कल्याण और स्थिरता जो है वह धन और शक्ति के द्वारा प्राप्त करने का हम प्रयास करते हैं वास्तव में। तो उपकरण को प्राप्त करने का प्रयास मत कीजिए, जो लक्ष्य है उसको प्राप्त करने का प्रयास कीजिए। तो श्री विजय कल्याण और स्थिरता की ओर ध्यान दीजिए, ना कि धन और शक्ति की ओर। यदि आप श्री और विजय कल्याण और स्थिरता प्राप्त कर लेंगे तो धन और शक्ति तो वैसे ही आपके पास में आ जाएंगे। तो इन दोनों के बीच के भेद को समझिए। जो इस भेद को जानता है वह श्री कृष्ण की शिक्षाओं को ठीक प्रकार से समझ गया है। तो ये अंतिम श्लोक था भगवद् गीता का, और अब हमने भगवद् गीता के सभी श्लोकों का अध्ययन समाप्त कर लिया है। मैं अगले वीडियो में आपको इस अध्याय का सार प्रस्तुत करूंगा, उसके पश्चात आपको मैं फिर एक परीक्षा भी इसको लेकर के प्रस्तुत करूंगा और फिर देखते हैं कि मैं अन्य किस ग्रंथ को आगे फिर उठाता हूं, वह मुझे निर्णय लेना होगा। मैं कुछ सप्ताहों के लिए तो पहले विश्राम लूँगा और फिर सोचूंगा कि कौन सा कौन सा ग्रंथ है जो कि मुझे उठाना है अगला। और मैं आपको पहले ही कह दूं कि जो मेरी इच्छा होगी मैं उसी को उठाऊंगा। आप भले ही सुझाव सुझाव दें, किंतु हो सकता है कि मैं आपके सुझाव को ना मानूं। जो मेरी इच्छा होगी मैं उसी ग्रंथ को उठाऊंगा। तो चलिए इसी के साथ इस वीडियो को हम यहीं पे समाप्त करते हैं। नमस्ते।